Hello everyone, welcome to my channel Krunchy Munchy. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और लाइक बटन दबाना ना भूलें। और हाँ, अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। आज मैं मेमन स्पेशल डिश लेके आई हूँ, maatar, जिसको कच्छी में maatar बोलते हैं और हिंदी में sukhdi, gur papdi. पर आज हम कुछ अलग स्टाइल से बनाने वाले हैं फ्रेंड्स। So let's start. यहाँ पर मैंने पैन में 750 ग्राम्स ऑफ आटा गेहूं का लिया है, जिसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट करना रहेगा। और हमें ये आटा बिल्कुल लो फ्लेम पर रोस्ट करना है। ध्यान रहे कि आटा ज़रा भी तलिए में चिपकना नहीं चाहिए, इसे हमें कंटिन्यूअस हिलाना पड़ेगा। ये आटे को रोस्ट होने में 10 से 15 मिनट लगेंगी फ्रेंड्स। आप देख पा रहे हैं कि स्लोली स्लोली हमारा आटा सुनहरा हो रहा है। अब हम ये आटे को एक परात में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हमने घी लेना है एक कप, जिसमें हम आधा कप जितना या एक कप जितना गोंद तलेंगे। इसे भी हमें लो फ्लेम पर फ्राई करना रहेगा, वरना हमारा गोंद फूलेगा नहीं। इसे भी हमें लगातार चलाना पड़ेगा, वरना वो अंदर से कच्चा रह जाएगा। ये डिश बनाने में हमें काफ़ी एक्यूरेसी रखनी है और काफ़ी धीरज रखनी है। हमें थोड़े-थोड़े गोंद लेकर तलेंगे, क्योंकि एक साथ सारे गोंद अगर हमने तले तो वो एक दूसरे को बहुत ही बुरी तरह से चिपक जाएंगे। हमारे ये गोंद तलकर बिल्कुल रेडी हैं। अब हम यही बचे हुए तेल में आधा कप घी और डालेंगे।
और फिर हमने कद्दूकस किया हुआ जो गुड़ है 800 ग्राम्स वो डालेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर आटे की और गुड़ की मात्रा बिल्कुल सेम है। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए मीठा तो आप ज़रूर इसे ले सकते हैं। मैंने थोड़ा 50 ग्राम गुड़ ज़्यादा लिया है। अब हम ये गुड़ को अच्छे से पिघालेंगे, अच्छे से हिलाएंगे जब तक वो पिघल नहीं जाता। फ्रेंड्स, यहाँ पर ध्यान रहे कि गुड़ को पिघालते टाइम कि हमारा ये गुड़ बिल्कुल स्मूथली पिघल जाए और एक भी गांठे नहीं रहे। आप देख पा रहे हो कि हमारा ये गुड़ बिल्कुल अच्छे से पिघल चुका है। अब हम इसे गैस पे से हटा लेंगे और जो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं वो अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे कि हमने ये आटा जो रोस्ट किया हुआ था वो सारा का सारा हम ऐड कर रहे हैं इसमें। और अब हम ये तला हुआ गोंद यानी कि एडिबल गम ये हम ऐड करेंगे और अच्छे से मिलाते हुए सारी बाजुओं से हम इसे मिक्स करते जाएंगे। ध्यान रहे कि हमारा आटा ज़रा भी रह ना जाए, अच्छे से मिक्स हो जाए। आप चाहे तो आप बैचेस में भी मिक्स कर सकते हैं, थोड़ा-थोड़ा आटा डाल के भी आप इसे मिक्स कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये बहुत ही हेल्दी डिश है, स्पेशली लेडीज़ के लिए बहुत ही हेल्दी है। आप इसमें चाहें तो जिंजर पाउडर भी डाल सकते हैं। सर्दियों के मौसम में काफ़ी लोग इसमें जिंजर पाउडर डालना प्रेफर करते हैं। हमारा ये मिक्सचर बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है, आप देख पा रहे हैं।
ये डिश को आप स्टोर भी कर सकते हैं महीने भर के लिए एक एयर टाइट कंटेनर में। अब हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, जैसे कि सूखा खोपरा कद्दूकस किया हुआ, ग्रेट किया हुआ। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से अपने हिसाब की मात्रा में डाल सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है कि आपको कितना डालना है फ्रेंड्स। आप अपने घर में बच्चों को भी इसे खिला सकते हैं बिकॉज़ यहाँ पर हर इंग्रेडिएंट हेल्दी है, जैसे कि गुड़, आटा, एवरीथिंग। सो हमारी ये maatar बनकर रेडी है फ्रेंड्स। आप इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए, आप इसे चाहे किसी भी फॉर्म में सर्व कीजिए, ये बहुत ही डिलीशियस डिश लगती है, बहुत ही बेहतरीन मिठाई है ये और आपके हेल्थ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलिएगा कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। इंशाअल्लाह नेक्स्ट टाइम मैं कुछ और बेहतरीन रेसिपी लेकर आऊँगी friends. Till then bye bye and yeah don't forget to subscribe my channel to get more updates. Thank you.